मैं मटिया महल विधानसभा प्रेसिडेंट हूँ महिला विंग से थी। आज आपके चैनल के माध्यम से मैं घोषणा करती हूँ कि मैं aam aadmi party छोड़ रही हूँ। उसकी वजह ये रही कि काफ़ी टाइम से मेरे साथ बहुत औरत होने की वजह से बहुत ही दुर्व्यवहार हो रहा था इस पार्टी के अंदर। मुझे तो समझ नहीं आती ये aam aadmi party किस तरह की पार्टी है कि एक तरफ तो ये सबके सबको कहते हैं हम सब समान हैं और एक तरफ इनके लिए हिंदू मुस्लिम करते हैं पीछे से। Modi सरकार में ये लग रहा है कि Modi जी जो कहते हैं वो करते हैं और वो दिखता भी है। अगर मैं कहूँ कि वो राम मंदिर को बोलते हैं, अगर उन्होंने आए थे 2014 में तो उन्होंने कहा हम राम मंदिर वहीं बनाएंगे, तो उन्होंने करके दिखाया है। अगर हमारे हैं ही कुछ मुस्लिम लोग हैं जो कि गलत अफवाहें फैलाते हैं, लेकिन अगर हम देखें 2014 से और अब तक माइनॉरिटीज़ के लिए काम हुए हैं और मुसलमानों के लिए भी काम हुए हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। जहां एक तरफ अपनी सरकार और अपनी पार्टी को कट्टर ईमानदार बताने वाले arvind kejriwal जो ये कहते हैं कि हम Delhi से लेकर देश में जो है वो महिलाओं को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देखिए हमारे साथ आज मौजूद हैं, हैं Sufiyana Tarannum जी, जो कि मटिया महल से aam aadmi party की ही महिला विंग की प्रेसिडेंट हैं, जो कि आज aam aadmi party छोड़ने के लिए तैयार हो चुकी हैं, क्योंकि जिस तरीके के हालात आज Delhi में aam aadmi party के बने हुए हैं, चाहे फिर Delhi में वो aam aadmi party सरकार के द्वारा कामों को लेकर हो या फिर ईडी के द्वारा arvind kejriwal को जो है समन भेजना हो, जो कि पांच बार जो है वो समन भेजे जा चुके हैं। और इसी पूरे मामले पर हम, अ, Sufiyana Tarannum जी से बात करेंगे कि आखिरकार क्या कारण रहे हैं जिसकी वजह से उन्होंने aam aadmi party सरकार को छोड़ा है और उसके बारे में क्या कहेंगी कि जो aam aadmi party ये कहती है कि कट्टर ईमानदारों से भरी पड़ी है सरकार, इस बात में कितनी सच्चाई है। सूफियाना जी, क्या कारण रहे हैं जिसकी वजह से आप इतने सालों से पार्टी सरकार से जुड़ी रही और आज आकर जो है वो आज महिला विंग की प्रेसिडेंट हैं, आप वहां से भी इस्तीफा दे रही हैं और पार्टी और सरकार को भी छोड़ रही हैं?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मटिया महल विधानसभा प्रेसिडेंट हूँ महिला विंग से थी। आज आपके चैनल के माध्यम से मैं घोषणा करती हूँ कि मैं aam aadmi party छोड़ रही हूँ। उसकी वजह ये रही कि काफ़ी टाइम से मेरे साथ बहुत औरत होने की वजह से बहुत ही दुर्व्यवहार हो रहा था इस पार्टी के अंदर। हर बात को रोका जा रहा था, आप क्यों कर रहे हो, क्या कर रहे हो, कुछ भी अच्छा करने के लिए रोका गया है मुझे हर बार। और अभी तो हद ही हो गई जब केजरीवाल साहब एक टास्क देते हैं कि हर, हर बंदे, हाँ, मेरी पार्टी का हर वार्ड के अंदर सुंदरकांड होगा। जब सुंदरकांड के लिए मेरी विधानसभा की महिलाएं सुंदरकांड के लिए दो घंटे के अंदर तैयार हो जाती हैं, हिंदू महिलाएं बहनें खुशी के सुंदरकांड रखती हैं, मुझे इनवाइट करती हैं और अगर मैं वहाँ जाती हूँ तो उसके लिए arvind kejriwal जी के लोग जो कि उनके साथ हैं, काउंसलर राफिया माहिर जी, वो भी खुद एक महिला हैं, उनके वालिद साहब उसमें मेरा इतना बड़ा इशू बनाते हैं कि मेरे निकाह पे ही बोल पड़े वो जब हमने सुंदरकांड किया तो हमने वहाँ कुछ फोटोग्राफ्स लिए, कुछ वीडियोस बनाई, तो हमारे साथियों ने जो वहाँ मौजूद थे उन्होंने वो Facebook में डाली, तो वहाँ से लेकर मेरे पूरे इलाके में उस वीडियो को चलाया गया और इमामों के पास ले जाया गया और कहा और उनको दिखाया गया और उनसे पूछा गया क्या ये महिला अब हमारे मज़हब में है? उन्होंने यहाँ तक बोला है लोगों से कि ये अपने निकाह से खारिज हो गई है। इतनी सी छोटी सी बात के लिए कि मैं निकाह से खारिज हो गई, मुझे तो समझ नहीं आती ये aam aadmi party किस तरह की पार्टी है कि एक तरफ तो ये सबके सबको कहते हैं हम सब समान हैं और एक तरफ इनके लिए हिंदू मुस्लिम करते हैं पीछे से। मैं तो जो देखा है मैंने अपनी आंखों से, इन्हीं सब बातों को लेकर मैंने आज पार्टी छोड़ दी है। आपके चैनल के माध्यम से मैं घोषणा करती हूँ कि मैं इस जो मट, मटिया महल विधानसभा महिला विंग की प्रेसिडेंट से आज मैं रिज़ाइन कर रही हूँ।
तो सूफियाना जी ये बताइए, जो मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि हम तो धर्म जाति से ऊपर उठकर बात करते हैं, हम तो महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, आज जो दोहरा रवैया आप लोगों के सामने आ रहा है, आपके ही सामने जिस तरीके से चीजें आई हैं, तो क्या कहेंगे मुख्यमंत्री जी के लिए?
मैं मुख्यमंत्री जी से ये कहूँगी कि आप सीनियरों को नहीं, आप छोटे जो कार्य करते हैं ना उनको भी देखें, उनके साथ क्या क्या नहीं हो रहा। मेरे साथ पूरे जितना टाइम मैं इन लोगों के साथ रही हूँ, मेरे साथ बहुत कुछ हुआ। कई बार मैंने अपने एमएलए तक बात भी पहुँचाई, डिप्टी मेयर साहब को भी बोला कि आपके लोग मेरे साथ इस तरीके की बातें करते हैं, लेकिन उन्होंने यही बोला कि हमारे हमारे साथ ये पुराने हैं, आप बर्दाश्त करो। यानी कि उनकी नज़र में औरत को हमेशा बर्दाश्त करना चाहिए, कुछ नहीं बोलना चाहिए। और दूसरा,
वैसे वो एक तरफ ये कहते हैं कि बीवी को मुख्यमंत्री बनाएंगे तो महिला शक्ति को आगे बढ़ा रहे हैं, ये है महिला शक्ति का सम्मान।
उनका कोई महिला शक्ति नहीं है, मेरी वजह मैं तो इतना जानती हूँ, कोई महिला शक्ति नहीं है, महिलाओं को दबाया जाता है और कुछ नहीं। बस उनका यह है कि हमने आपको टास्क दे दिया, आप जाके टास्क करो बस। उन्होंने महिलाएं इसलिए रखी हुई सिर्फ टास्क करने के लिए, टास्क करने के लिए, धरने देने के लिए।
बस टास्क करने
उनके यहाँ महिलाएं और किसी काम के लिए महिलाएं नहीं हैं।
वो तो कहते हैं कि हम जो है वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं कि महिलाओं को आगे बढ़ाया जा रहा है, Delhi को चमकाने का काम कर रहे हैं, Delhi में अगर किसी ने विकास किया है तो वो aam aadmi party है। आप तो जुड़ी रही हैं, आपको लगता है कि ज़मीनी तौर पर काम हुआ है?
ज़मीनी तौर पे काम हुआ या नहीं हुआ मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरी नज़र में कोई काम नहीं हुआ। उन मेरी नज़र में कोई काम नहीं हुआ, मैं इतना कह सकती हूँ जो मैंने देखा है।
कुछ काम नहीं हुआ। क्या कहेंगे मुख्यमंत्री जिस तरीके से समन से भाग रहे हैं और अब जो है वो राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी कह दिया है कि सत्ताईस सत्रह फरवरी को जो है वो उन्हें कोर्ट में पेश होना पड़ेगा, जिस तरीके से कोर्ट की तरफ से आदेश आ चुके हैं।
कोर्ट जो कहती है हम सबको मानना चाहिए और उसमें कोई भी हो, चाहे मुख्यमंत्री हो या कोई भी हो, हम सबको कोर्ट का आदर करना चाहिए।
वो कहते हैं Modi जी हमसे डरते हैं, आपको ऐसा लगता है?
कोई किसी से नहीं डरता, कोई किसी से नहीं डरता, कोई किस कहने को कुछ भी कहते रहे सब, एक दूसरे के लिए सब Politics में बोलते हैं।
सब एक दूसरे के लिए बोलते
हाँ, वो इस मुझसे डरता है, वो कहता है मुझसे डरता है, ऐसा कुछ नहीं है, कोई किसी से नहीं डरता।
हैं। अच्छा ये बताइए, अब आपने aam aadmi party छोड़ दी है तो अब इसके आगे का क्या प्लान है, किस पार्टी को ज्वाइन करने का मूड?
Modi चुनाव को प्रमोट करेंगे।
Modi Modi जी को प्रमोट क्यों करना चाहते हैं? Modi सरकार में ऐसा क्या लग रहा है?
Modi सरकार में ये लग रहा है कि Modi जी जो कहते हैं वो करते हैं और वो दिखता भी है। अगर मैं कहूँ कि वो राम मंदिर को बोलते हैं, अगर उन्होंने आए थे दो हज़ार चौदह में तो उन्होंने कहा हम राम मंदिर वहीं बनाएंगे, तो उन्होंने करके दिखाया है। तो इसका मतलब है वो बंदा जो बोलता है वो करता है। तो आगे भी वो हम लोगों को सपोर्ट करेंगे और मुझे पूरी उम्मीद है वो हम मुस्लिम्स के लिए भी काम करेंगे और वो करते रहे हैं। अगर हमारे हैं ही कुछ मुस्लिम लोग हैं जो कि गलत अफवाहें फैलाते हैं, लेकिन अगर हम देखें 2014 से और अब तक माइनॉरिटीज़ के लिए काम हुए हैं और मुसलमानों के लिए भी काम हुए हैं।
तो क्या लग रहा है इस बार जो है वो महिला शक्ति जो है वो देश की जो महिला शक्ति है या फिर Delhi की सात सीटों की बात करें तो इस बार जो जनता है वो Modi सरकार पर भरोसा करेगी? इस भरोस इस तबके पर लेकर के उन्होंने काम किया है जनता के लिए या महिलाओं के लिए?
महिलाओं के लिए तो महिलाएं तो ट्रस्ट करती हैं। आप
तीन तलाक भी हटाया गया था, ट्रिपल तलाक भी इसी सरकार के द्वारा लाया गया।
हाँ, तीन तलाक जो था वो बहुत अच्छा मुद्दा था, Modi जी ने बहुत अच्छा किया है उन तीन तलाक के बारे में। और मैं मानती हूँ तीन तलाक को जो नहीं समझते थे वो जो लोगों को मानना था कि तीन बार तलाक देने से तलाक हो जाती है, Modi जी ने ये काम बहुत अच्छा किया कि उसकी डेफिनेशन को पूरा क्लियर करा कि तलाक, तीन तलाक क्या है।
देखिए, आप एक महिला हैं और महिलाओं ने ही 2022 से लेकर 2023 में सड़कों पर उतरकर जो है वो धरना प्रदर्शन किया और कहा कि जो शराब पॉलिसी लाई है उससे कई महिलाओं के घर जो है वो बर्बाद हुए हैं। तो आपको लगता है जो पॉलिसी लाई गई थी उससे कई लोगों का नुकसान हुआ है और उसी की वजह से जो है वो आज कई जो मंत्री और नेता हैं वो जेल की सलाखों के पीछे हैं।
आप एक बात देखिए, इन्हीं के काउंसलर, इन्हीं के एमएलए साहब शुएब इकबाल साहब ने सीताराम बाज़ार में एक आ, मतलब पब्लिक प्लेस के अंदर शराब, सीताराम बाज़ार के अंदर, मेन सीताराम बाज़ार में मार्केट के अंदर जहाँ पे रोज़ औरतों का आना जाना था, वहाँ पे शराब की दुकान खुल गई थी। तो यही इन्हीं के एमएलए साहब शुएब इकबाल साहब ने उसको खुद वहाँ आंदो मतलब बैठ धरना करवा कर उस उस शराब को की दुकान को बंद करवाया था। तो ज़ाहिर बात है गलत तो गलत ही है ना, तो मैं मानती हूँ गलत नीति है ये।
वो कहते हैं कि ये सिर्फ एक फर्जी फर्जी घोटाला है जिसके आरोप aam aadmi party के ऊपर लगाए जा रहे हैं, हमें फंसाया जा रहा है।
फर्जी घोटाला है या कुछ है, कोर्ट में आइए बताइए आप, कोर्ट से आप भाग क्यों रहे हैं?
क्यों नहीं जा रहा ईडी के सामने?
ये तो वही बता सकते हैं। <laughs>
डर है क्या ईडी से या फिर गिरफ्तारी से?
Modi जी के डर की वजह से नहीं जा रहे होंगे।
आपको लगता है गिरफ्तारी का डर है aam aadmi party?
हो सकता है, क्योंकि अब तक जितने भी उनके, उनको लगता हो कि हमारे जितने मंत्री गए हैं ईडी के पास और वो वापस नहीं आ पाए, इसीलिए नहीं जा पा रहे हो।
तो ईडी भी तो उसी को गिरफ्तार करेगी ना मैडम जिसके पास, जिसके खिलाफ कोई सबूत मिलेंगे। तो आपको लगता है कि ईडी जो है वो सिर्फ सरकार के कहने पर काम कर रही है? क्योंकि देखिए ईडी जो है वो 2014 से नहीं आई है, बल्कि कई सालों पहले जो है वो ईडी को बनाया गया था Congress की सरकार के द्वारा। आज उसी ईडी पर आरोप लगाए जाते हैं कि लोकसभा चुनाव आ रहे हैं इसीलिए पार्टी को फंसाए जाने की कोशिश हो रही है।
अगर उनको लगता है लोकसभा चुनाव आ रहे हैं इसलिए पार्टी को फंसाए जाने की कोशिश की जा रही है, तो जाएं और क्लियर करें इस बात को। रोज़ रोज़ क्यों सम्मन मंगाते हैं? <laughs> चले ही जाएं एक ही दफ़ा। मैं तो ये कहूँगी उनसे, CM arvind kejriwal जी से, कि वो एक ही दफ़ा जाके बात कर लें। अगर उन्होंने कुछ नहीं किया है तो फिर डर किस बात का
डर है मतलब। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सूफियाना।